तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Indian Navy चाइना के सबमरीनों के ऊपर नजर रखने के लिए अपने बेड़े में दुनिया के सबसे ताकतवर एंटी सबमरीन वॉरफेयर aircraft मतलब Boeing P eight I maritime surveillance एयरक्राफ्टों को शामिल कर चुका है। नेवी में ऑलरेडी 10 ऐसे aircraft शामिल हो चुका है, जबकि दो और aircraft जल्द ही नेवी में शामिल होगा। इसके अलावा छह और एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए बातचीत हो रहा है और जल्द ही डील के ऊपर हस्ताक्षर भी हो सकता है। दोस्तों, ऐसे में अब Pakistan के अंदर इंडिया के इस ताकत को लेकर भी डर फैला हुआ है और हाल ही में Pakistan के तरफ से जानकारी दिया गया कि Indian Navy के P-8i जैसे एयरक्राफ्टों को और Indian Navy के सबमरीनों को Counter करने के लिए Pakistan एक नया लॉन्ग रेंज spy plane अपने बेड़े में शामिल किया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि Pakistan के द्वारा कौन से प्लेन को अपने बेड़े में शामिल किया गया और क्या ये प्लेन भारत के P-8i जैसे एयरक्राफ्टों के बराबरी कर सकेगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, EurAsian Times के एक रिपोर्ट के मुताबिक Pakistani Navy में एक long range maritime patrol aircraft जिसे Sea Sultan का नाम दिया गया है, उसे हाल ही में इंट्रोड्यूस किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक Sea Sultan असल में एक twin engine modified Embraer Lineage 1000 jet है, जिसे Pakistani Navy के ऑनगोइंग मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम के तहत बेड़े में शामिल किया गया है और ये aircraft Pakistani Navy के Lockheed Martin द्वारा मैन्युफैक्चर किया हुआ P-3 Orion long range spy प्लेनों को रिप्लेस करेगा। इवन दोस्तों, EurAsian Times के रिपोर्ट में यह भी जानकारी दिया गया है कि नाम छुपाने के शर्त पे Pakistan के एक उच्च मिलिट्री एनालिस्ट के तरफ से Sea Sultan के बारे में कुछ डिटेल को भी बताया गया। दोस्तों, रावलपिंडी स्थित defense journalist और रिसर्चर के बयान के हवाला देते हुए EurAsian Times में यह भी जानकारी दिया गया है कि Pakistani Navy में सात से आठ और ऐसे एयरक्राफ्टों को शामिल किया जाएगा, लेकिन ये पहले aircraft को शामिल करने के और प्रोजेक्ट के एनालिसिस के बाद ही संभव हो पाएगा। लेकिन मिलिट्री एक्सपर्ट की तरफ से ये जानकारी देना संभव नहीं हो पाया कि इतने एयरक्राफ्टों को शामिल करने के लिए Pakistani Navy को कितने दशक का समय लगेगा। पर EurAsian Times के रिपोर्ट में Indian defence analyst Joseph P Chacko के बयान को कोट करते हुए जानकारी दिया गया है कि Pakistani Navy के ये Sea Sultan aircraft दो से तीन साल के अंदर operational हो सकता है। पर दोस्तों, एक्सपर्टों के बयानों को कोट करते हुए EurAsian Times में यह भी जानकारी दिया गया है कि Pakistan के तरफ से ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदने का इरादा तब बनाया गया जब भारत की तरफ से अठारह Poseidon P eight long range maritime patrol एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए ऑर्डर प्लेस किया गया था। इवन पाकिस्तानी एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि Sea Sultan एयरक्राफ्टों को Pakistan के अंदर इंट्रोड्यूस करने के बाद ये Indian Navy के सबमरीन के ऑपरेशनों के ऊपर काफी हद तक इंपैक्ट डाल सकता है, जो इंडियन ओशन और अरेबियन सी के अंदर काफी अधिक एक्टिवेटेड है और Pakistan के एक्सपर्ट के मुताबिक Pakistani Navy के जहाज के लिए काफी बड़ा खतरा है। दोस्तों, एक्सपर्ट के इस बयान से उनके मन का भय का भी प्रकाश हो गया कि Pakistani Navy Indian Navy के सबमरीनों से कितना अधिक डरता है। पर अगर दूसरे तरफ देखा जाए तो Pakistan के पास फिलहाल लॉन्ग रेंज मेरीटाइम पेट्रोल के लिए P-3 Orion aircraft ही है, जो काफी पुराना हो चुका है और हाल ही में Pakistan के नेवी में इटालियन कंपनी लियोनार्डो के द्वारा निर्माण किया हुआ सी स्पेयर रडार से equipped R A S seventy two Sea Eagle एयरक्राफ्टों को शामिल किया गया था। पर यह aircraft शॉर्ट रेंज के मैरीटाइम पेट्रोल के ऑपरेशनों को ही अंजाम दे सकता है, जबकि Embraer Lineage 1000 aircraft के बेस पे जिन मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों को Pakistani Navy में शामिल करने का दावा किया जा रहा है, इसे लेके Pakistan का ये भी दावा है कि ये लॉन्ग रेंज में ऑपरेशनों को अंजाम दे सकेगा। इवन इसे भी कस्टमाइज करने के लिए और लॉन्ग रेंज ऑपरेशनों के लिए तैयार करने के लिए Pakistan के तरफ से इटालियन फार्म लियोनार्डो को ही चुना गया, जो कि इसके मॉडिफिकेशन के ऊपर भी शायद काम किया है। दोस्तों इवन अगर देखा जाए तो Pakistan के पास जो भी मैरीटाइम पेट्रोल aircraft के वर्जन है, चाहे वो A T R seventy two, A T R forty two या फिर एफ ट्वेंटी सेवन जैसे aircraft, सभी में ही इटालियन कंपनियों के द्वारा ही काम किया गया। दोस्तों ये जो Sea Sultan aircraft या फिर Embraer Lineage 1000 aircraft है, इसके प्री कन्वर्जन, मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरऑल के लिए साउथ अफ्रीकन पैरामाउंट ग्रुप को चुना गया है। जबकि दूसरी तरफ रावलपिंडी स्थित रिसर्चर का यह भी कहना है कि Sea Sultan aircraft को किसी एक सोर्सेस से खरीदा या फिर मैन्युफैक्चर नहीं किया गया है, बल्कि Pakistan इसे डिफरेंट डिफरेंट प्राइवेट एंटिटीज से बना रहा है। उनके मुताबिक Sea Sultan अभी फिलहाल एक एम्प्टी शेल है और ना ही इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स और ना ही इसमें operational ऐसा कोई भी इक्विपमेंट लगाया गया है जो इसे एक मैरीटाइम पेट्रोल aircraft का दर्जा दे। फिलहाल Pakistan के एक्सपर्ट के तरफ से इसके अलावा aircraft के स्पेसिफिकेशन के रिगार्डिंग कोई भी जवाब पब्लिक नहीं किया गया है, लेकिन कुछ सोर्सेस के तरफ से जानकारी दिया जा रहा है कि Pakistan इसमें इंटरनल वेपन बे को भी फिट करने का काम कर सकता है। कुछ एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि Sea Sultan aircraft में electronic counter measure, electronic support measure, electronic warfare system के साथ साथ modern anti submarine warfare platform भी होगा। जबकि उनका यह भी कहना था कि ये जो aircraft है इसे ऑफेंसिव रोल में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा और Sea Sultan aircraft basically anti surface warfare, anti submarine warfare, intelligence surveillance and reconnaissance mission के जैसे मिशनों को अंजाम दे सकेगा। दोस्तों अन्य एक पाकिस्तानी एक्सपर्ट का कहना है कि अब तक इन एयरक्राफ्टों को मॉडिफाई करना भी शुरू नहीं किया गया है और सिर्फ प्रोग्राम के शुरुआत के लिए lineage 1000 aircraft को फॉर्मली इंट्रोड्यूस किया गया है। पर उनके तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि कम से कम तीन lineage 1000 एयरक्राफ्टों को फिलहाल कन्वर्जन के लिए पैरामाउंट ग्रुप के द्वारा ओवरऑल किया जा रहा है ताकि इसे कन्वर्जन के लिए लियोनार्डो भेजा जा सके। एक्सपर्ट का यह भी मानना है कि ये जो Sea Sultan program है इसमें हर एक aircraft के लिए 50 से 85 मिलियन डॉलर तक खर्चा हो सकता है, जबकि मॉडिफिकेशन के लिए 20 से 30 मिलियन डॉलर खर्चा हो सकता है। दोस्तों इसके अलावा EurAsian Times में इन aircraft को लेके इंडिया के ऊपर आने वाले इंपैक्ट के ऊपर भी चर्चा किया गया। फिलहाल पाकिस्तानी एक्सपर्टों के तरफ से अभी से ही इन एयरक्राफ्टों को Indian Navy के P-8i maritime surveillance एयरक्राफ्टों के साथ तुलना किया जा रहा है, लेकिन अगर असल हकीकत को देखा जाए तो दोस्तों दोनों एयरक्राफ्टों में काफी अंतर होने वाला है। एक्सपर्टों का मानना है कि Pakistan के जो Sea Sultan aircraft है इसका प्राइमरी रोल सबमरीन हंटिंग ही होगा, जबकि इसे एंटी शिप रोल के लिए भी Pakistan इस्तेमाल कर सकेगा। दोस्तों एक्सपर्ट के तरफ से यह भी बताया गया है कि Pakistan इन एयरक्राफ्टों को long range patrolling mission में सिर्फ पीस टाइम में ही इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि Pakistani Navy के पास लॉन्ग रेंज स्कॉट प्लेन नहीं है। मतलब अगर वॉर टाइम में Pakistan इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल लॉन्ग रेंज में करता है तो इन एयरक्राफ्टों को हवाई सुरक्षा देने के लिए फाइटर aircraft का जरूरत पड़ सकता है, जिसका अभाव की वजह से शायद Pakistan इन एयरक्राफ्टों को लड़ाई के दरमियान कोस्टल एरिया के नजदीक ही फाइटर एयरक्राफ्टों के स्क्वाड के साथ पेट्रोलिंग में इस्तेमाल करे। दूसरी तरफ अगर Indian Navy के कैपेबिलिटी को देखा जाए तो P-8i maritime surveillance एयरक्राफ्टों के लंबे दूरी में मार्क करने वाला क्षमता होने के साथ साथ इसे स्क्वाड करने के लिए Indian Navy और इंडियन एयरफोर्स के पास लंबे दूरी के aircraft भी है। नेवी के पास operational एक aircraft कैरियर भी है और आने वाले समय में नेवी के पास और एक aircraft कैरियर आ जाएगा जो कि समुद्र के अंदर भी P-8i जैसे एयरक्राफ्टों को सपोर्ट करने के लिए सक्षम होगा। दोस्तों ये जो लॉन्ग रेंज स्कॉट प्लेन के कमियां है ये Pakistani Navy के लिए Sea Sultan का भी एक ड्रॉबैक्स के रूप में आगे आ सकता है, लेकिन पाकिस्तानी एक्सपर्ट का मानना है कि यह तभी कहा जा सकता है जब Sea Sultan operational हो। दोस्तों Sea Sultan शायद लंबे रेंज के लिए तैयार भी हो, लेकिन एटलीस्ट पाकिस्तानी एक्सपर्ट को ये मान लेना चाहिए कि उसके पास Sea Sultan के लंबे रेंज के ऑपरेशन के दरमियान प्रोटेक्शन के लिए कोई भी हथियार नहीं है। दूसरी तरफ अगर Indian Navy के सबमरीनों को देखा जाए तो इंडिया के द्वारा फिलहाल डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों के साथ साथ न्यूक्लियर पावर सबमरीनों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है और आने वाले भविष्य में इंडिया और भी कई सारे न्यूक्लियर पावर सबमरीनों को अपने बेड़े में शामिल करने का इरादा रख रहा है। जबकि दूसरी तरफ प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत जिन सबमरीनों को इंडिया फिलहाल बनाने का इरादा रख रहा है उनमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम और आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टमों को लगाया जाएगा, जो कि इन सबमरीनों को समुद्र के नीचे एक तरीके से इनविजिबल बना सकता है। फिलहाल इंडिया अपने सबमरीनों को और अधिक ताकतवर बनाने के साथ साथ एक तरीके से समुद्र के नीचे स्टेल्थ बनाने का भी प्रयास कर रहा है ताकि ऐसे मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों से इन्हें छुपाया जा सके। पर Pakistani Navy के इनिशियल प्लान को देखा जाए तो Pakistan अपने बेड़े में ऐसे आठ से नौ एयरक्राफ्टों को टोटल शामिल करने का इरादा रख रहा है, जो अरबियन सी के अंदर डिप्लॉयड हो सकता है। दूसरी तरफ भारत द्वारा टोटल अठारह P-8i maritime surveillance एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में फिलहाल शामिल करने का इरादा रखा गया है, जो भारत के लिए इतने बड़े समुद्र में शायद भविष्य में काफी ना हो। दूसरी तरफ जहां पे Pakistan के लिए सिर्फ भारत को Counter करना है तो वहीं पे भारत के लिए खाली Pakistan को Counter करना ही आवश्यक नहीं है, बल्कि भारत के सामने चाइना जैसे देशों का भी चैलेंज है। और ऐसे में मेरा मानना यह है कि भारत को अब इंडिजीनियस हेलीकॉप्टर और इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी के बेस पे एंटी सबमरीन वॉरफेयर और मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के तरफ आगे बढ़ना चाहिए। इवन भारत को अपने खुद के ट्रांसपोर्ट aircraft या फिर रीजनल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का भी निर्माण करना आवश्यक है ताकि भविष्य में ऐसे एयरक्राफ्टों के लिए भारत को अन्य देशों के ऊपर निर्भर होना ना पड़े। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।